सवाल था कि जैसे lal kitab के अगर हमने उपाय किए और वो हम पे असर ना करे तो उसका नकारात्मक प्रभाव भी पड़ता है।
<laughs> एक कहावत तो तुमने सुनी होगी, नीम हकीम खतरा है जान। बेटा अगर ये हो गया तो कोई क्या करे। जब आपने कुछ भी करना हो, घर पे ईंट भी अगर लगानी है ना, तो आदमी देखता है ये पिल्ला है, चटका है, अव्वल है, कौन सी ईंट है, इतना ख्याल रखते हो। फिर कौन से भट्टे की बेस्ट है, ये रेत वाले भट्टे की है, ये चिकनी मिट्टी की है, ये फलानी की है, वो तक डिस्कस करता है। जब एक इंसान ने खाने पीने का सामान भी लेना है तो उसको ये भी पता है कि कहाँ की दाल और कहाँ की मिठाई बेस्ट है, वो वहां तक जाता है। लेकिन जब अपने नसीब के बारे में कुछ जानना हो ना, तो जो गांव से किसी भी कमी की वजह से भाग के आके सिर्फ पंचांग रख के बैठ गया, उससे अपनी जिंदगी का खुलासा करवाता है, तो चलेगा क्या? जिस बच्चे को अभी साल पहले देखा कि वो तरह तरह के बिजनेस करने की कोशिश कर रहा था, साल के अंदर वो गुरुजी बन के बैठ गया, आप उससे प्रेडिक्शन लोगे तो हाल क्या होगा, है ना? तो बेटा lal kitab ke upay फायदा करते हैं अगर किसी गुरु ने दिया है, अगर एक अच्छे ज्योतिषी ने, जानकार ने दिए हैं। lal kitab ke upay हंड्रेड परसेंट नुकसान करते हैं अगर किसी नौ सिखिए ने दे दिए तो। समझ गए? एक बार सम्मेलन में बैठे हुए थे तो ऐसे ही बात चल रही थी, तो किसी खास बात को लेकर के किसी ने बुराई कर दी। मैं बेटा एक ही बात बोलूंगा और याद रखना बस, मैं मेरे घर, मेरे रिश्तेदार, मेरे दोस्त, मैं स्वयं मैं उपाय करता हूं और सब मेरे से लेते हैं, मैं अपना देख के स्वयं करता हूं। मैं कहा इतने एस्ट्रोलॉजर बैठे हैं, मैं कोई एक बता दे और रिटीन में मैं कहा अपने बच्चे के मुंह से सुनवा दे कि वो उपाय करता है। मैं इनको अपने पे यकीन नहीं है, ये अपने बच्चों को उपाय कहाँ से करवाएंगे, इन्हें पता कुछ गलत हो जाएगा। मैं दुनिया में रोज उपाय बांटती हूँ। ये है प्रॉब्लम, समझ गए ना? जल चढ़ाना उपाय नहीं होता, सूर्य को जल देना उपाय नहीं होता, प्रभु की पूजा पाठ करना उपाय नहीं होता। ये हमारे अध्यात्म को, हमारी साइंस को समझाने के लिए बना है और ये साइंस बिल्कुल अलग है। ये साइंस अलग हो गई, सिर्फ रोजमर्रा की दिनचर्या बन के रह गई। और इसकी तुम जानना चाहती हो साइंस क्या है?
जरूर <laughs> आपके द्वारा तो जरूर जानना चाहूंगी मैं।
तो अब साइंस के लिए तैयार हो जाओ।
तुम्हारे घर पे माँ लक्ष्मी की पूजा जरूर करते होंगे, और ना आसी दिवाली पे तो करते ही होंगे, है ना। माँ लक्ष्मी के चित्र में तुम क्या देखती हो?
मैं तो जब उनको देखती हूँ धन ही दिखता है मुझे, और एक <laughs> वैसा दिखता है। और एक बहुत ही मतलब उनका जो, अ, मतलब उनकी, उनके फेस को देखने के बाद या उनकी जो पूरी वो जैसे पोजीशनिंग है वो बैठी रहती है, तो उनको देखने के बाद ऐसा लगता है कि कुछ है जो एक आपको।
माँ लक्ष्मी के चित्र के अंदर देखो, सामने माँ लक्ष्मी की तस्वीर है, कमल के फूल पे बैठी हुई है। लेफ्ट में देखो माँ सरस्वती है, राइट पे देखो गणपति जी बैठे हुए हैं, और पीछे देखो दो सफेद हाथी गंगा बहा रहे हैं। यही है ना माँ लक्ष्मी का चित्र। इसका मतलब जानती हो? इसका मतलब क्या है? माँ सरस्वती जितना ज्ञान, मीठा बोलने वाला ज्ञान, कौन? जो एमबीए करते हो, तरह तरह की ट्रेनिंगें लेते हो, मैनेजमेंट सीखते हो, हिसाब किताब, सीए बनते हो, ये कौन देता है? माँ सरस्वती, है ना। इसको परफेक्टली लॉ वाइज अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट करना, यानी कि वो वीणा बजाना, ये माँ सरस्वती का संदेश है कि आपके पास ज्ञान जरूर होना चाहिए। गणपति ये कुलों को बोलते हैं, आप जाके देखो हमारे अध्यात्म में, यानी कि गणपति जी की तरह बैठना। नमक खाने से ब्लड प्रेशर बढ़ता है और मीठा खाने से ब्लड प्रेशर टिका रहता है। और जो इंसान मीठे का शौकीन होगा वो अपनी गद्दी के ऊपर 24 घंटे में से 16 घंटे भी बैठ सकता है, उसको बोलते हैं गणपति। कहते हैं ना ग्राहक और मौत का कोई भरोसा नहीं, गद्दी पे बैठे होगे तो कम आ जाओगे। तो गणपति जी वो सिखा रहे, उनके सामने क्या रखे? मोदक, यानी कि गद्दी पे रहते हुए मीठा खाना है, ब्लड प्रेशर डाउन रहे, पॉजिटिव सोच सोचना। ये ज्ञान, ये बैठे रहना, बिजनेस के बारे में सोचना, जो आए उसके साथ अच्छा डील करना, गणपति जी का मतलब ये है। लेकिन अब ये ज्ञान और ये मेहनत, ये दो हाथी, इन दोनों के बलबूते वो जो दिमाग के अंदर मंथन चलता रहे, तुम भी अपनी तरक्की के बारे में, अपने आइडिया के बारे में, अपने सवालों के बारे में सोचती होगी, ये मंथन चलता रहता है ना। यहां से छूटी घर के बारे में सोचती है, घर से छूटी आगे तरक्की क्या करनी और क्या करना, ये सब सोचा। ये दोनों वो हाथी हैं जो तुम्हारे ज्ञान और मेहनत के बलबूते एक गंगा बहा रहे हैं। अब ये गंगा अगर बह बह के, बह बह के, बह बह के नीचे कीचड़ बन जाता है, नीचे कीचड़ बन जाता है। और इतनी ज्यादा एक दिन में तुम सोचे सोच लेती हो, तुम्हें पता भी नहीं होता कि लास्ट में कौन सा एक आइडिया तुम्हारे काम आएगा। सोचा तो तुमने पूरा दिन, वो जो एक आइडिया वो है कमल का फूल जो कीचड़ में खिलता है, और वो अगर सक्सेस आइडिया है तो मां लक्ष्मी उत्पन्न हो।